मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की सरकार ने कोरोना संकट काल में जनता को अपने हाल पर छोड़ दिया और अब श्रेय लेते हुए कह रहे हैं कि सरकार ने डटकर मुकाबला किया। सरकार ने कोई मुकाबला कोरोना से नहीं किया, डटकर मुकाबला सिर्फ़ जनता ने किया। यह शब्द प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता दीपक शर्मा ने कहे। शर्मा मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के उस बयान पर प्रतिक्रिया दे रहे थे जिसमें मुख्यमंत्री ने कोरोना से सरकार द्वारा डटकर मुकाबला करने की बात कही थी। कांग्रेस प्रवक्ता ने कहा कि पूरा प्रदेश जानता है कि सरकार ने कितनी लापरवाही, अनुभवहीनता का परिचय दिया। संगरोध केंद्रों में कोरोना पीड़ितों की हुई दुर्दशा पीड़ित ही जानते हैं, जिन्होंने वीडियो सोशल मीडिया में डालकर अपनी व्यथा बताई थी। कोरोना योद्धा स्वास्थ्य कर्मियों, डॉक्टरों के साथ जो दुर्व्यवहार हुआ उसे पूरे प्रदेश ने देखा। दीपक शर्मा ने कहा कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने से डटकर मुकाबला नहीं होता, मुकाबला करने के लिए कदम उठाने पड़ते हैं। कोरोना संकट काल में समाज का हर वर्ग बुरी तरह प्रभावित हुआ। किसान, बागबान, मजदूर, छोटा व्यापारी, मध्यम वर्ग सहायता की गुहार लगाता रहा, लेकिन सरकार ने किसी भी वर्ग को कोई आर्थिक मदद या विशेष पैकेज नहीं दिया। उल्टा बिजली पानी के बिल बढ़ा दिए। सस्ते राशन का न केवल कोटा कम कर दिया, बल्कि मध्यम वर्ग को इससे वंचित कर दिया। दीपक शर्मा ने कहा कि भाजपा सरकार ने हर डट कर कोई काम किया तो सिर्फ़ भ्रष्टाचार किया। पीपीई किट, मास्क, सैनिटाइजर में घोटाला किया, गरीबों को फ्री में राशन देने में घोटाला किया।
मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर जी द्वारा बयान दिया गया है कि कोरोना संकट काल से सरकार ने डटकर मुकाबला किया। ये बयान तर्कसंगत नहीं है। अगर डटकर मुकाबला किया तो प्रदेश की जनता ने किया। और सरकार की जहाँ तक बात रही, सरकार इस संकट के दौर में भागती नज़र आई, जनता को अपने हाल पर सरकार ने छोड़ दिया। मुख्यमंत्री महोदय कहते हैं कि हमने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। महोदय, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने से डटकर मुकाबला नहीं होता है। डटकर मुकाबला तब होता जब आप जिस तरह से कोरोना संकट काल में संगरोध केंद्र थे, उनकी जो दुर्दशा थी उनको सुधारते। वहाँ क्या हाल था, जो पीड़ित लोग थे उन्होंने ही वीडियो सार्वजनिक रूप में मीडिया में डालकर उसकी स्थिति को बयान किया, वो सामने लोगों के नज़र आई। यही नहीं, जो स्वास्थ्यकर्मी, डॉक्टर्स और अन्य जो योद्धा थे, कोरोना योद्धा, उनके प्रति सरकार का क्या व्यवहार था वो भी सबके सामने है। भरी रात में डॉक्टर्स को आपने जो है वो विश्राम गृहों से बाहर निकाल दिया, उनके व्यवस्था क्या थी, उनके खाने की कितनी दोयम दर्जे की व्यवस्था थी, वो भी सबके सामने है। सरकार ने डटकर अगर कोई काम किया तो सिर्फ एक काम किया, भ्रष्टाचार किया। चाहे वो मास्क वितरण का हो, सैनिटाइज़र की बात हो, या पीपीई किट की बात हो, या फिर गरीबों को राशन बांटने की बात हो, इस चीज़ को डटकर अगर भारतीय जनता पार्टी सरकार ने किया तो भ्रष्टाचार किया और कोरोना संकट काल को एक पैसे कमाने का, राजनीतिक लाभ लेने का एक अवसर समझकर इसका इस्तेमाल किया। और जिस ढंग से अगर इन्होंने कुछ किया होता, मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि मैंने जो है वो एक दर्जन के करीब केंद्र सरकार के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की, क्या नतीजा निकला उसका, उसका क्या फ़ायदा हुआ, केंद्र सरकार ने क्या राहत दी? किसान, बागवान, मजदूर, मध्यम वर्ग, छोटा व्यापारी, होटल व्यवसायी, ये सब के सब जिस तरह से पीड़ित और आर्थिक रूप से जिस तरह से बर्बाद हुए, सरकार ने इनको कौन सी आर्थिक सहायता दी या कौन सा विशेष सहायता पैकेज इनको दिया, इस बारे में अगर आप कुछ करते तो हम कहते कि सरकार ने जो है वो इसके बारे में कोई उचित और निर्णायक कदम उठाया है। आज जिस दोराहे के ऊपर प्रदेश खड़ा है, जहाँ तक अर्थव्यवस्था की बात है, पूरी तरह से तहस नहस हो चुकी है, आर्थिक ढांचा चरमरा गया है, आत्महत्याएं अब तक के चरम सीमाओं पे हैं और यही नहीं बेरोज़गारी चरम सीमा के ऊपर है। महंगाई की अगर हम बात करें, आज प्याज सत्तर रुपये से ऊपर है, आलू पचास रुपये से ऊपर है, सभी खाद्य पदार्थ, सब्जियां महंगे दामों पर लोगों को मिल रही हैं, जबकि किसानों को उसके जो मूल्य हैं वो जिस मूल्य पे किसान से बिचौलिए खरीद रहे हैं उससे चार गुना ज़्यादा रेट के ऊपर आम उपभोक्ता को जो है वो खाद्य पदार्थ मिल रहे हैं। आम आदमी की पहुंच से खाद्य पदार्थ आज बाहर हो चुके हैं। कौन सी डटकर मुकाबले की मुख्यमंत्री महोदय बात करते हैं? माननीय मुख्यमंत्री जी, अगर आप वाकई डटकर मुकाबला करना चाहते हैं तो महंगाई को कम करने के बारे में उचित शीघ्र कदम उठाइए। इस वक्त त्योहारों का मौसम है, आम आदमी बुरी तरह से पीड़ित है, आप उसके डटकर मुकाबला कीजिए, आप बेरोज़गारी से मुकाबला कीजिए, आप प्रदेश की सड़क, स्वास्थ्य, शिक्षा, इन इदारों पे जो बुरा हाल है उसके बारे में डटकर मुकाबला करें।
पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।